हलो स्टोटेंट्स, वेलकम टू ग्लोबला ओनलाइन, दिस इस अंकीता सोध, सोतराखन स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट पेपर वन में, लास्ट लेक्चर में हमने फिलोसोफिस इन एजुकेशन डिसकस किया था, रिमेनिंग फिलोसोफिस को इस सेशन में हम देखेंगे ज इसके लिए कंप्लीट कोर्स हमने लाँच किया है, जहां पर आपको फुल सलेबस वीडियो लेक्चर्स हम प्रोवाइड करवाते हैं, बहुत ही जादा सिंपल लैंग्विज में, रियल लाइफ एक्जाम्पल्स के साथ और कुछ ट्रिक्स के साथ यहां पर आपकी कारिटी की हम शॉरिटी देते हैं, साथ ही आपको फुल सलेबस नोट्स मिल जाएंगे, जिसको इसली मोबाइल फोन में भी डाउन्लोड करके आपड़ सकते हो, फुल सलेबस मॉक टेस हैं, जिसमें से as it is 100% questions examination में बहुत बार पूछे गई हैं, तो students यह मॉक टेस्ट आपक तो बहुत easily paper one में अच्छा score कर सकते हो, free videos के access के लिए global online app को download कीजिए, store section पर search बार में आपको course का नाम लिखना है, इसके overview के बाद आप content पर click करोगे, यहाँ पर आपके सामने मेरे lectures हैं, अगर आप सिरफ यहाँ पर इस folder में मेरे lectures, test series और notes को follow करते हो, तो भी आपका selection 100% ह होगा ही, इसके अलावा English medium students के लिए यहाँ पर free demo videos भी है, and unit wise folders हैं, जहाँ पर आपको theory lectures, MCQ lectures and test मिल जाएंगे, जो की काफी हैं आपकी तयारी के लिए, so given numbers पर contact करके आप इसकी पूरी information भी ले सकते हो, and इसको easily join भी कर सकते हो, हलो students, welcome to global online, this is Ankhita Asod, so NTA, you just in it, paper 1 में teaching aptitude का एक बहुत ही जादा important topic हम आज cover करने वाले हैं, जिसका नाम है educational philosophies यानि की शेक्षिक दर्शन, so last video में हम शेक्षिक दर्शन के 6 बहुत important प्रकार discuss कर चुके हैं, जो कि examination में भी बहुत बार पूछे गए हैं, remaining six types को आज इस video में हम देखेंगे, and हमेशा की तरह मैं आपको previous year questions के साथ ये भी बताऊंगी कि किसी particular topic में से किस तरीके से questions exam में पूछे जाते हैं, so teaching aptitude में ये हमारा lecture number three है, अगर आप लोगों ने अभी तक previous two lectures नहीं देखे हैं, तो description box जरूर चेक कीजिए, वहाँ पर links available है, बहुत ही जादा important sections है, बहुत ही जादा important topics है, जो कि latest pattern के according exam में हर shift में पूछे जा रहे हैं, so सबसे पहले शिक्षन अभी वरिती का complete syllabus आपको पता होना चाहिए, so ये complete syllabus है, and teaching aptitude में बहुत से topics ऐसे हैं, जो कि आपको syllabus में देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन actual में exam में बहुत बार पूछे जाते हैं, so जैसे की last lecture में हमने education और कुछ important philosophies पढ़ ली थी, so अलरड़ी ये सब चीज़ें हम discuss कर चुके हैं, आप देख सकते हो, ओके, so six points तक हमने discussion कर लिया था, link description box में है, इसके अलावा अब हमारा seven point आता है, rationalism यानि की बुद्धी वाद, so rationalist यानि की तर्क वाद या फिर बुद्धी वाद क्या होते हैं, उनका ये वादा था, उनका ये दावा था कि ऐसे महत्वपूर्ट तरीके हैं, जिन से हमारी अवधार रणाएं, यानि की हमारे कुछ concepts और हमारा knowledge जो है, ठीक है, और हमारा ग्यान जो है, वो इंद्री अनुभव से, स्वतन्त रूप से प्राप्त होता है, कि इसमें देखो, rationalism सिरफ यही बोलता है, कि जो हमारे senses होते हैं, आपको पता होगा, कि जो हमारी इंद्रिया होती हैं, वो क्या होती, जिसे किसी चीज़ को हम touch करके feel करते हैं, किसी चीज़ को हम सूंख करके उसके बारे में पता करते हैं, किसी चीज़ के सुनकर ही हमें पता चलती है, तो ये सारे क्या हैं हमारी इंद्रियां हैं हमारे sense organs हैं तो जो हमारी sense experiences होते हैं जो हमारा इंद्रिया अनुभव होता है वो independently हम लोग gain कर सकते हैं कैसे अपने अवधारणाओं से और अपने ज्यान की मदद से तो इसको कहा जाता है rationalism जिसको गुद्धिवाद या फिर कुछ भी आप बोल सकते हो दोनों ही important points है exam में as it is statement पूछी गई थी कुछ भी extra पढ़ना नहीं है ओके next है अनुभवतावादियों अनुभवतावादी एंपरिसिस्ट जिसको English में बोला चाता है अनुभववादियों का दावा ये है कि इंद्रिया अनुभव हमारी सभी अवधारणाओ और ग्यान का अंतिम स्त्रोत है आप देखो ये दोनों एक दूसरे के बिलकुल opposite है बुद्धिवाद या फिर तर्कवाद ये बोलते हैं कि हम जो भी हमारा knowledge या फिर जो भी हमारा concept होता है वो independently हमें मिलता है सिरफ हमारी इंद्रियों के अनुभव के द्वा लेकिन अनुभवतावादी ये बोलते हैं कि जितना भी हमारा इंद्रियों वाला अनुभव है sense experience है ये हमारी जितने भी concept होते हैं जितना भी हमारा knowledge होता है उसका बिलकुल last उसका बिलकुल अंतिम स्त्रोत होता है ultimate source ये इसका होता है ओके अब देखो कई चीज़े ऐसी हो होती है ना कि हम लोगोंने किसी चीज़ को टच किया पहली बार ठीक है तो वो feel जो रहती है हमारे हाथ में हमेशा रहती है है ना तो यही होता है वो sense वाला जो अनुभव बोला जा रहा है एक नया ही अनुभव हो सकता है किसी bird को आप पहली बार टच कर रहे हो किसी आपको दे कर जाती है इसमें empiricist बोलते हैं कि यह ग्यान बिलकुल अंतिम स्त्रोत होता है इसके आगे कुछ भी नहीं है ऐसा यह कहते है अगला है existentialism यानि कि इसको यह देख सकते हो existentialism existentialism मतलब जो चीज़े exist करती हैं जो चीज़े actual में हमारे सामने होती है इसमें बोला है it is a philosophy that emphasis यह points पर ध्यान मत दीजेगा यह थोड़ा सा गलत हो गया है it is a philosophy that emphasis individual existence freedom and choice ठीक है so existential देखो exist जो चीज़े करती है अब हम बोलते न कई लोग बोलते हैं कि भगवान है कई लोग बोलते कि भगवान नहीं है तो जो लोग बोलते हैं कि भगवान है इसका मतलब क्या है कि उन्होंने उनका अस्तित्व समझा है उनको पता है कि उन्होंने कोई बात कई है उनकी विश्पूरी हुई है या कुछ भी चीज़ें हो सकती है अपने अपने पॉइंट पर कुछ भी आप मान सकते हो जिके तो वो existentialism होता है कि कुछ चीज़ें exist करती है यह कैसा दर्शन है जो जो जोर देता है कि व्यक्तिगत अस्तित्व स्वतंत्रता औ and isolation of individual experience in a hostile or different universe regarding human existence as unexplainable and stresses freedom of choice and responsibility for consequences of one's act. देखो simple सी चीज़ है existentialism यह बोलता है कि यह ऐसी विशिष्टता पर एक ऐसी अलग सी चीज़ पर जोर देता है कि शत्रता पुर्ण या फिर उदासीन में व्यक्तिगत अनुभव ब्रम्हान मानवस्तित्व को अस्पष्ट मानता है अब देखो इसमें यह बोलता है कि जो चीज़ exist करती है वो है जो exist ही नहीं करते जिसके बारे में हमने खुद देखा ही नहीं जो चीज़ हमारी आँकों के सामने आज तक आई ही नहीं जिस चीज़ को हमने खुद से feel या observe किया ही नहीं वो होती ही नहीं है ठीक है यह कहा है देखो यहाँ पर यह statement बहुत important है किसी a philosophical belief we are each responsible for creating purpose or meaning in our own lives. So, ये एक ऐसी दार्शनिक मान्यता है कि जिसने मान लिया उसके लिए ये एक्च्वल में हैं, जिसने नहीं माना उसको ऐसे लगते, अब देको बहुत लोग ऐसे जो भगवान में नहीं मानते, तो उनको लगता है कि जो भी हो रहा है, ये बस हमारे कर्मो का ही है, हमने पहले कुछ, मैंने कल पहले आईसक्रीम खाली इसलिए मैं बिमार हो गया उनको ऐसा लगता है कि जो भी चीजें वो अपने कर्मों का ही है जो हमने कुछ काम किया होगा उसे के रिजल्ट में हमारे साथ ये अच्छा ये बुरा जो भी है वो हो रहा है जो लोग भगवान में मानते हैं तो वो ये सोचते है कि जो भी किया भगवान ने किया है है ना ये जीवन हमारा चल रहा है हम सांस ले रहे हैं हमारे साथ कुछ भी हो रहा है ये भगवान कर रहे है सो एक्जिस्टेंशनिजम एक दार्शनिक मानियता है कि हम इसे परतेख अपने जीवन में उदेश्य किसी भी एम या अबजेक्टिव या किसी अर्थ पैदा करने के लिए जिम्मेदार है इसमें ये कहते हैं कि हमारे जीवन में जो कुछ भी हो रहा है हम उसके लिए खुद रिस्पॉंसिबल है हमारा व्यक्तिगत उदेश्य और अर्थ हमें देवताओं सरकारों शिक्षकों या अन्य अधिकारिय द्वारा नहीं दिया जाता है तो देखो यही बात मैंने अभी बोली, हमारा जो उदेश्य है, हमारे जो परपस है, और जो भी हमारा मीनिंग है, जो भी हम जीवन में चाहते हैं, वो ना तो हमें भगवान से मिलता है, ना कोई सरकार, ना टीचर, ना कोई और हमें देते हैं, ये हमें कौन देता है, सिरफ ह वों कोई कोई हो सकती है यह मानने वे सटूडेंट में एक स्टूडेंट में नेट क्वालिफाई हो गया कि उन्हों नेम अ मेहनता बिलकुल उन की थि वह खुद बोल रहर तो कई लोग इसको ये मान सकते हैं कि अच्छा बगवान ने देखो कृपा कर दी इन पर कि बिना पढ़े बिना कुछ किये फोस्ट टेंप्ट में ही इनका पेपर कौलिफाई हो गया अगर कोई बगवान को मानने वाले लोग होंगे तो वो ये बोलेंगे अगर जो इनसान न मैंने क्या किया? एक्जाइम को कौलिफाई कर दिया तो ये डिफरिंट चीजें होती हैं existentialism यही बोलता है कि हमारे जो भी purpose है हमारे जीवन में जो भी होता है उसके लिए सिरफ हम ही जिम्वार होते हैं behaviorism व्यवहार बाद ये मानता है कि शिक्षार्थी यानि कि student एक learner एक निश्क्रिय जीव है जिसे नए व्यवहार सीखने के लिए अनुकूलित किया जाता है so behaviorism यही बोलता है कि जो भी student होते हैं जो भी learner होते हैं वो एक ऐसे organism है वो एक ऐसी ऐसे इनसान है ऐसे जीव है जो कि कुछ नया सीखते हैं कुछ नया सीखते हैं वो ऐसी condition में होते हैं कि वहाँ से वो कुछ नया सीखेंगे ही और उनके विवहार में परिवर्तन आएगा ही आ ठीक है जो स्टाल्ट psychology क्या बोलती है it believes that the whole is greater than some of its part यह मानता है कि संपूर्ण है पूरी कोई चीज है इसके भागों के योग से अतिक अब देखो संपूर्ण जो है इसके छोटे-छोटे पार्ट से मिलकर बनता है कुछ ऐसे इसमें कहा गया है ठीक है for example in the human body there are cells, tissues, organs जैसे हमारे शरीर में देखो कोशिक आएं हैं हमारे अलग-अलग parts हैं जैसे हाथ हो गए बोड़ी के अंदर भी बहुत सारे parts है kidney, liver यह सब चीज है ठीक है the sum of all these components यानि कि इन सब को मिला करके मानव का शरीर बनता है जो कि इन सब को मिला करके एक बहुत बड़ी चीज है अब अगर अकेली kidney रख दो तो उसका कुछ काम है नहीं है, अकेला दिमाग रख दो तो उसका कुछ काम है नहीं है, जब तक हमारा दिमाग किसी चीज़ से connected तो वो करेगा क्या, अब मैं बोल रही हूँ, तो मेरा दिमाग मुझे इंस्ट्रक्शन दे रहा है, मैं यहाँ पर कुछ-कुछ लिख रही हूँ, मेरे दिमाग ने मुझे इंस्ट्रक्शन दी, ठीक है, तो यह सारी चीज़े connected होती हैं, यह इसमें कहा गया है, कि जितने भी हिस्से होते हैं, वो एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, और एक साथ जुड़ कर वो बड़ा कुछ बना सकते हैं, next is, उदार दर्शन, eclectic philosophy, it is nothing but the fusion of knowledge from all sources, ठीक है, स्त्रोतों से ज्ञान का, सलयन है उदारवाद, it is peculiar type of educational philosophy, which combines all good ideas and principles from various philosophies, उदार दर्शन, simple सी बात बोलता है, कि, जितना भी हमारा knowledge है, छोटी-छोटी अलग-अलग books में से आपने knowledge लेकर एक exam को qualify कर दिया, अलग-अलग जगा से knowledge लेकर आप एक बहुत ही cool and calm जीवन जी रहे हो, यह उदार दर्शन कहता है, ठीक है, उदार philosophy कहती है, इन philosophies को अच्छे से यात रख लीजेगा, हम लोग इसके बाद जो बाद में आएगी unit number six logical reasoning है ना, logical reasoning में आपको पता है कि Indian logic है, उसमें यही सब चीजे थोड़ी से घुमा फिरा कर पूछी जाती है, तो अभी अगर clear होंगे concepts, तो आगे आपको बहुत असानी हो जाएगी, तो जहां पर भी बात की जाएगी, कि छोटे छोटे knowledge को मिला करके, हमने कुछ बड़ा चीव कर लिया, वो होती है, eclective philosophy, उदार दर्शन, ओके, तो देखो अभी से पर based questions हम देखते हैं, So, कल मैंने आपको बताया था, जहां पर भी हम ideas और values की बात करते हैं, विचारों और मुल्यों की बात करते हैं, इसका मतलब है, हम प्रकृती बाद, यानि की naturalism की बात कर रहे हैं, ओके, बिना सोचे समझे, इस कांसर जा सकता है, Keywords मैंने बताएं हैं, देखो अगला question है, इस कांसर भी naturalism ही है, ये question क्या बोलता है, दर्शन शास्तर विद्याले, जो शिक्षिक प्रक्रिया के एक महत्वण भाग के रूप में खेल का समर्थन करता है, अब देखो हम लोग पढ़ते हैं स्कूल में, तो स्कूल में एक क्लास ऐसी होती थी थी जहां पर बस बच्चों को छोड़ दिया जाता था, खेलो तुमने जो खेलना है, करो तुमने जो करना है, है ना, तो कौन से फिलोसिफी के हिसाब से एजुकेशन में खेल कूद का एक बहुत इंपोर्टन महत्व माना गया है, तो वो माना गया है नेचुरलीजम में प्रकृती भाद में, सो यहां पर अगर हम डिटेल में देखें, सो नेचुरलीजम क्या बोलता था, यह बोलता था कि कॉंट्रारी ओफ आइडलीजम, यानि कि यह उसका उल्टा था, यहां से देखते हैं, ठीके, इसमें देखते हैं, नेचुरलीस्ट डिड नॉट बिलीव इन गॉड, स्ट्रे सिर्फ वही सारी रियालिटी हमें बताती है कि हमारे आस्वास जो चीजें हो रही हैं, बस वही हमें सब कुछ बताती हैं, और बाकी चीजें कुछ भी नहीं है, ठीके, सो यहां पर दो क्वेशन्स है, अब देखो एक और इंपोर्टेंट टेबल है, जहां से प्रिवियस है अगर हम बात करें, दो हजार बारा तेरा में इस से पहले कुछे जाते थे, अब दो हजार बीज के बाद में लगभग हर एक शिफ्ट में इस वाले टेबल में से कुछे जाते हैं, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी अविलिबल है, तो कुछ अवधारनाई हैं और उनके मुख्य प्रस्तावक हैं, अब जैसे आपको एक स्टेटमेंट दी जाएगी कि बुन्यादे शिक्षा नाम का एक टाइटल किस ने दिया था, तो आपको पता होना चाहिए, ये महात्मा गांधी ने दिया था, बेसिक एजुकेशन, महात्मा गांधी का कहना था कि हर एक बच्चे को बेसिक एजुकेशन मिलनी ही चाहिए, और इसके उपर एक कमिशन भी बनाया गया था, जिसका नाम था वार्था एजुकेशन सिस्टम, ठीके, सो ये स्टेटमेंट दी गी थी, महात्मा गांधी के द्वारा, दो हजार पाइस, अभी जो दिसंबर दो हज लिख सकते हो, हम सीखेंगे, क्योंकि हम नेचर में अपना एक प्लेस बनाना चाहते हैं, और हम नेचर से ही चीज़ों को सीखते हैं, ये चीज़ कही थी, रविदर ना टेगहर जी ने, उसके बाद, श्री अरविंदो जी ने ये कहा था, कि इंटिग्रल एजुकेशन, इं टैग लाइन इनके द्वारा दीगी थी, ओके, इसमें कुछ भी नहीं है, बस ये टेबल English Medium Students देख लीजे, चीज़ों को याद रखिए, समझाने का कुछ नहीं है, अब जैसे ये भी एक्जाम में आ चुका है, फ्रोइबल नहीं कहा था, कि किंडर कार्टन, फोकस ऑन सेल् वो आत्मगति विधियों पर सादा ध्यान देता है, रचनात्मग होता है, और समाजिक सहयोग सिखाता है, तो ये दो स्लाइड से, इसको आप Hindi एंड इंग्लिश जिस भी लांगोज में तयारी कर रहे हूँ, स्क्रिंशॉट लेकर नोट कर लीजिए, ओके, सो एक और क्वे देख सकते हो, मैं आपको explain कर दूँगे, इसमें कहते है, learning by doing, learning by doing, खुद करके हम कैसे सीख सकते हैं, practically हम कैसे सीख सकते हैं, ये इसमें बोला है, उसके बाद आता है, education through environment, realization of truth, beauty and goodness, world as it is here and now, ठीके, अब ये इसका answer मैं आप लोगों को बताने नहीं वाली हूँ, ये कुछ philosophies हैं, हमने पढ़ ली हैं कल भी और आज भी, ये सारी लगभग कल ही पढ़ चुके थे, ये मैंने आप लोगों को दे दिया homework question, इसका answer, paid students मुझे whatsapp group में बताएंगे, बाकी के students मुझे comment करके बताएंगे, ओके, नहीं आता है, तो भी मुझे बता दीजे कि इसका answer नहीं सम जा रहा है, मैं आप लोगों को personally इसको explain करके बताऊंगे, ओके, अब देखो अगला है, ठीके, so, next question हमें क्या बोलता है, अच्छे से इसको देखिएगा, बच्चा, स्कूल और शिक्षा स्वयम बड़े पैमाने पर समाजिक और सांस्कृतिक शक्तियों द्वारा आकार लेते हैं, इसका सिधान्त किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, यह किसके द्वारा किया गया था, यह किया गया था, रिकंस्ट्रक्शनीजम के द्वारा, यह question आपका 2019 में एक्जाम में पूछा गया है, ठीके, so, रिकंस्ट्रक्शनीजम क्या होता है, पुननिर्मान क्या होता है, इसको critical theory के नाम से भी जाना जाता है, अगर अलोचनात्मक सिधान्त, एक्जाम में लोट कर लीजे, same question में हो सकता है, रिकंस्ट्रक्शनीजम की जगा आपको, option में, पुननिर्मान की जगा option में, अगर अलोचनात्मक सिधान्त लिखा हो, तो आपको असानी हो जाएगी, Social Reconstructionism emphasizes that the addressing of social question and a quest to create a better society and worldwide democracy, समाज में भी पुननिर्वान वाद होता है, ठीके तो ये किसलिए होता है, ये इसलिए होता है कि समाजिक जो भी प्रश्न है, उनका समाधान एक और बहतर तरीके से दिया जाए, ताकि हम एक अपने समाज को और भी बहतर बना सके, और विश्व व्यापी लोग कंत्र बनाने की खोज में ये जोर देता है, एक्जाम में ये question भी पूछा जा सकता है कि कौन सा वो philosophy है जो कि एक better society और एक worldwide democracy बनाने के लिए responsible हो सकता है, तो answer होना चाहिए reconstructionism, अब आपका घर अगर पुराना हो चुगा है, आप बिल्कुल zero से घर बनाना नहीं चाहते, आप उसी घर में क्या करते हो, construction करते हो, construction नहीं, reconstruction करते हो, पुनर निर्मान करते हो, अंदर जैसे खिड़कियां वगयरा पुरानी हो गई थी, तो लकड़ी चेंज करवा देते हो, paint चेंज करवा देते हो, flooring चेंज करवा कर उसी घर को renovate करते हो है न, तो वो क्यों होते है, better बनाना है हमें किसी चीज को, उसी चीज को बहतर बनाने के लिए कुछ कदम लिये जाते हैं, कुछ कदम उठाये जाते हैं, जिसको reconstructionism भी कहते हैं, ठीक है? Reconstructionist educators focus on curriculum that highlights social reform as aim of education, so, जो शिक्षक होते हैं, शिक्षक भी पुनर निर्मानवादी हो सकते हैं, अब इसका एक बहुत अच्छे example मैं अपने आप से relate करके यह आपको बताती हूँ, देखो, जब हम लोग 2019 में UGIS in 8 exam पढ़ाते थे, तो हमारा पढ़ाने का तरीका, हमारे topic का selection कुछ और होता था, क्योंकि exam में वैसे questions पूछे चाते थे, लेकिन अभी 2023 के cycle के लिए हमने देख लिया है कि 2021-22 में exam का pattern कैसा रहा है, exam का level कैसा हो चुका है, तो अब हमने क्या किया, हमने reconstructionism educator बन गई हैं, हमने focus किया curriculum पर, अपने पाठ्य करम पर, ध्यान केंदरित किया, और शिक्षा के जो उदेश्य हैं, उसमें हमने इस चीज़ पर focus किया, कि अगर हम पढ़ा ही रहे हैं, हम मैनत कर ही रहे हैं, तो हम अपने आपको ऐसा बना दें, कि हर एक बच्चा जो हमसे पढ़ रहा है, उसका exam qualify हो जाए, that is called reconstructionism, ओके, शिक्षा का लक्ष, अच्छे भविश्य की कल्पना करना, और भविश्य में उस भूमिका की तयारी के रूप में, शीखने को खर्च करना है, जिसके लिए कोई व्यक्ती पहुंचता है, ओके, इसके अलावा दूसरा option था, existentialism, ठीके, इसमें आप देख सकते हो, यह philosophical एक form है, philosophical inquiry है, that explores the nature of existence by emphasizing the experience of the human subject, यह ऐसा एक रूप है, जो मानव विशे के अनुभव पर जोर देकर, असित्व की प्रकृती का पता लगाता है, ठीके, investigation काँ पर होती है, meaning of being पे, pragmatism, pragmatism एक philosophy है, जो की consider करती है, word and thought as tools and instruments for prediction, problem solving and action, ठीके, वहारिक्ता हमें भविश्य किसी के विचारों को भविश्यवानी करना, समस्य समाधान करना, कारेवाई के लिए, जो काम करते हैं, उन सब चीजों पर, यह हमें ध्यान देने में मदद करता है, इसके अलावा देखो, यह question, okay, already हम देख चुके हैं, ठीके, सो यह देखो, question है न, the child, the school, and education itself are shaped largely by social and cultural forces, social and cultural forces was initiated by, was one of the basic principle of which philosophical thought, same question है, देखो, statement same है, यहां से लेकर, यहां तक ही statement बिल्कुल same है, दोनों questions में, एक question 2019 में आया है, एक 2022 में आया है, answer भी same ही होगा, दिखते सी बात है, लेकिन options different है, जो कि आपको पता होने चाहिए, okay, so यह देख सकते हो, हम हर चीज़ देख चुके हैं, second option यहां पर था, perennialism, ठीक है, जिसको की, स्थाइत्व बात कहते हैं, यह teacher-centered educational philosophy है, it focuses on overlasting ideas and universal truth, यह शाश्वत विचारों और सर्वभॉमिक सत्यों पर केंदरित होता है, okay, educational, preennialism, also referred to as universal curriculum, ठीक है, इसको सार्वभॉमिक पाठ्यकरम भी कहा जाता है, essentialism हम discussion कर चुके हैं already, logical positivism, तार्किक सकारात्मक्ता क्या होती है, इसको logical empiricism भी कहते हैं, इसमेंि कहा जाता है, it believes that scientific knowledge is only kind of factual knowledge, इसमें यह ही कहा जाता है कि जो विग्यानीग जिएन होता है, वो एक मात्रपरकार का तध्याथमक्यान होता है, कि सिरफ valid knowledge हमें कहां से मिलता है, सिरफ scientific research, scientific knowledge होता है, सिरफ वही एक valid knowledge होता है, वाकि कुछ भी exist ही नहीं करता यह क्या है इसको हम neo-positivism भी बोलते हैं तो exam में अगर logical positivism की जगा neo-positivism option होगा तो आपने confused बिल्कुल भी नहीं होना है next question है which among the following thinkers okay so this question में काया है who among the following thinkers propagated the idea of education of the most talented so यह है Plato के द्वारा कही गही statement ठीक है the ancient Greek philosopher यह कौन थे ancient Greek philosopher थे Plato he was a student of socrates and teacher of Aristotle his writing explored justice beauty and equality so यह question भी exam में पूछा गया है Plato के नाम से directly question पूछा गया था कि justice beauty और equality के बारी में किन philosopher ने कहा था तो answer आपको पता होना चाहिए Plato ठीक है यहां पर देको हिंदी में भी बहुत simple है निमलिकित में से किस विचारक ने सबसे प्रतिभाशाली के शिक्षा के विचार का प्रचार किया था ठीक है education for Plato was one of the greatest things in life Plato का यह कहना था कि जीवन में सबसे महत्वपूर्ण चीज सिरफ और सिरफ एक education ही होती है उसी से हम हर एक चीज को अचीव कर सकते है the main function of education according to Plato is not to put knowledge into the soul but to bring out the talent latent talents in the soul so इनका कहना यह था कि education जो है यह सिरफ knowledge को अपने दिमाग में रखना नहीं है आप कोई knowledge अगर collect कर रहे हो कोई नहीं चीज अगर सीख रहे हो तो उसको actual में use भी करो उससे अपना talent और अप polish करके उसको present करो किसी के सामने यह Plato के द्वारा कहीगी statements थी ठीक है so Greek philosopher थे Plato हर एक चीज मैंने आपको बता दी है detail में अब मैं teacher हूँ मैंने एक तरीके से आपको छोटे बच्चों को कोई चीज दिखा दी उनको समझ नहीं आई दूसरे तरीके से समझा दी समझ नहीं आई अब मैं एक problem में फस्की कि मेरे बढ़ाने के तरीके से बच्चे समझ ही नहीं रहे है मेरे कौन सा method मैंने उनको lecture method से भी बढ़ा दिया उनको मैंने demo method भी दे दिया उनको practically भी चीज़ें बता दी अब उनको मैंने games के through भी चीज़ें सिखा दी या भी मैं confused हूँ कि appropriate method मैं ढून नहीं पा रही हूँ for the transaction of a course content कई बार क्या होता है देखो कई topics ऐसे होते हैं जिनको समझाने के लिए actual में यह होती है चीज़ें जब आप teacher बनोगे तो आपको बता चलेगा कि कई topics ऐसे होते हैं कि आपको खुद को भी boring लगते हैं आपको उसका knowledge जितना मरसी है लेकिन आपको समझ नहीं आएगा कि यह चीज में किसी के सामने कैसे present करूं interesting way में बना कर इसको कैसे present करूं तो यह इस question में का गया है कि एक teacher को यह समझ नहीं आ रहा कि course में से कोई एक topic में कैसे बच्चों के सामने एक अच्छे method से present करूं so which branch of philosophy will most appropriately describe his or her predicament ठीक है तो उनकी यह जो दुविदा है इसको कौन सी philosophy सही answer बताएगी तो वो है epistemology ग्यान मिमान सा यह logical reasoning में भी चीज़ें आएंगी ठीक है same चीज़ें आएंगी थोड़े से terms different होंगे तो इसको note जरूर करना है epistemology क्या बोलता है the branch of philosophy that deals with knowledge and examines the nature of knowledge ठीक है तो यह एक ऐसी philosophy है जो कि knowledge के साथ पहले deal करता है और फिर examine करता है कि knowledge किस प्रकार का है किसे देना है उस knowledge को सीखने वाले जो बच्चे है उनका level क्या है हमें उसके बारे में कितना knowledge है and it also focuses on acquiring skills in learning to discover or construct the knowledge and इसमें यह teacher को तो idea बताता ही है कि कैसे आपको अपनी चीज़ें present करनी है उसके अलावा यह psychology जो है कि philosophy जो है यह हमें इस चीज़ पर भी focus करने में मदद देती है कि बच्चे कैसे कुछ ऐसे skills को समझें कैसे कुछ ऐसी चीज़ को discover करें कि वो knowledge असानी से capture कर सके और लंबे समय तक उसको याद रख सके ओके इसी के साथ students आज हमने educational philosophies का एक बहुत important section को cover कर दिया है यह कैसा topic है जो कि जरूर upcoming exam में आएगा ही आएगा कोई doubt है तो भी मुझे पूच सकते हो clear है तो हमेशा की तरह comment करके भी मुझे जरूर reply कीजेगा so thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best